स्वागत अब अच्छो आपका सेल स्टेडी के इस चैनल में तो आज की हम अपनी 28 वीडियो वोकैब की स्टार्ट करते हैं और इससे पहले आपने 27 वीडियो वोकैब की नहीं देखी हैं तो जाकर देख लिजे एक प्लेलिस्ट बना रहे की हैं वोकैबरी के नाम से तो वहाँ पर आप सबको वो सारी वीडियो मिल जाएंगे ओके वोकैब हम कैसे कर रहे हैं हम याद कर रहे हैं वोकैब को विद की या फिर करें विद ट्रिक के साथ ताकि हमें ये शब्द याद रहने में असानी हो बिना टाइम गवाए आज का जो पहला वर्ड है वो हम देख लेते हैं पहला जो वर्ड है वो है स्पर्स क्या है? स्पर्स स्पर्स इसका मतलब होता है बिखरा हुआ बिखरा हुआ स्पर्स इसको हम याद करेंगे देखो हम spurs को जब बोलते हैं तो कहीं न कहीं is spurs is spurs में रिखांगे is par is par, इसको हम ऐसे करने वाले हैं यह जो trick बनेगी, इसको याद करने की spurs को is par कईयों की आदज होती है वो s को is बोलने की होती है, मैंने काफी बार यह notice किया है, spurs यानि हम इसको याद करेंगे spurs को is par is par से, clear, ओके example के दुरू हम इसको समझते हैं इस par से इस par से उस par तक इस par से उस par तक सब कुछ सब कुछ बिखरा हुआ है बिखरा हुआ है clear यहाँ पर, तो आप यहाँ पर देखेंगे तो इस par यहाँ पर इसकी की भी आगी और बिखरा हुआ यहाँ पर meaning भी आगया अब मैं एक चीज देख रहा हूँ कि मेरे राइटिंग ना काफी अच्छी होती जाए रही है दिरे-दिरे तो यह तो आपके सामने पहला word पहला क्या था? spurs spurs, spurs का मतलब होता है बिखरा हुआ और इसको हमने कैसे याद किया? इस par से अब first word के बाद हमने second word की तरफ चलते है second जो word है वो है recalcitrant तोड़ा सा lengthy नाम हो जाता इसका recalcitrant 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 इसका मतलब होता है जिद्धी, हटी मतलब आज्या नहें मानने वाला ओडर नहें मानने वाला recalcitrant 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 को हम याद करने वाले हैं देखो recalcitrant को पहला तो हमने री लेना इसका री री का मतलब क्या होता है? English का री है यह री होती ना दोबारा जो बच्चों की री आ जाती हो गयता है न दोबारा पर पर देना पड़ता है तो तो दोबारा तो यहां से हमने इसका री ले लिया calcitrant का हम इसको बना लेते हैं calcium में recalcitrant का मतलब होता है जिद्धी हटी और हमने इसको क्या कर लिया? recalcitrant को अलग करके इसको calcium में बना लिया ताकि हमें एक की मन जाए इसकी एक example की तुरू समझो ज़रा recalcitrant लेने की वज़े से यह नि दोबारा calcium लेने की वज़े से recalcitrant recalcitrant लेने की वज़े से लेने की वज़े से वह बहुत ज़ादा अरे तयाना था बहुत ज़ादा जिद्धी हो गया है जिद्धी हो गया है clear यहां पर जिद्धी यहां पर meaning भी आ गया और recalcitum यहां पर इसकी की भी आ गई recalcitrant यह तो था यह आज का second word मतलब इस वीडियो का second word second word के बाद हम चलते हैं third word के तरफ third word है वो detention वैसे यह आप लोगोंने काफी बार सुना होगा exam मतलब कि यह news में बहुत रहे detention center में डाल देंगे ऐसे-ऐसे कुछ करके हुआ था जिंज्यांग परांत में चाइना के चिंज्यांग परांत में वहां पर muslims को detention center में डाला जा रहा है तो detention detention का मतलब होता है हिरासत हिरासत में लेना okay detention को हम करने कैसे वाले हैं जरा देखो detention को यह नहीं the tension the tension the tension अब यह the जो है मतलब कि देना अगर तुमने the हमें tension यह वाली बात कर रहे हैं the tension example की दूर समझो जरा इससे यहांपर clear हो जाएगा यदि the tension यदि the tension तो हम किसी को कह रहे हैं कोई बंदा हमारे सामने कड़ा है यदि the tension तो हम तुम्हें हिरासत हिरासत अरे यार हिरासत में ले लेंगे clear हुआ तो detention यहांपर इसका की भी आगया और हिरासत में लेना तो यहाँ पर इसका meaning भी आ गया, अभी तो बोल रहा था, अच्छी अच्छी writing है, लेकिन देखना, यह सारा का सारा, इस board की जैसे हो जाता है, यार, सही चलता नहीं कभी-कभी, okay, detention, detention का मतलब होता है, रासत, और हमने कैसे कहा है, detention की से, अब इसके बाद आते हैं, अपने third word के बाद आते हैं, हम अपने fourth word के तरफ, four जो बाद है, वो desolate, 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 desolate का मतलब होता है, निराशा, उदास, निराशा, उदास, और हम इसको करने कैसे वाले हैं, जरा देखो डेशो लेट को हम करने वाले है डी जे डी जे लेट डी जे लेट डेशो लेट यानि ये लेट हो गया क्या लेट हो गया भाई या डी जे लेट हो गया ठीक है डी जे डी जे लेट अब एक्जांपल के उतरू समझो ज़रा डी जे डी जे होता ना एक्जांपल उपने शादि सारे बाराती रे यार यार यूपर सारे बाराती क्या हो रहा है सारे बाराती निराश हो गए सारे बाराती निराश हो गए निराश हो गए पता नहीं यह लास्ट में बता नहीं कुछ हो जाता है देखना यहां पर अपने आप चल गए यह निराश हो गए, clear यहाँ पर DJ late, DJ late यहाँ पर की भी आ गई और निराश होना यहाँ पर meaning भी आ गया, तो desolate, desolate को हमने कैसे किया है DJ late, desolate का मतलब क्या होता है, निराश और उदास अब आते हैं अपने इस वीडियो के last word की तरफ, जो है smattering, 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 यह है smattering, इसका मतलब होता है alp gyan, smattering का मतलब होता है alp gyan, और smattering को हम याद कैसे गरने वाले हैं देखो, smattering को फिर से white ring, जैसे हमने यहाँ पर spurs का is ले लिया था same to same, is कभी इस ही ले लेंगे, smattering मे, is matter, matter का मतलब क्या है मामला, matter का मतलब होता है मामला, ठीक है, is matter, तो यह की बनेगे हमारी, यह की बनेगे smattering, alp gyan, और इसको हमने याद करना है is matter से, example के तरफ से समझो जरा इसको, अरे यार यह फिर ठक रहा है example के तरफ समझो, is matter में, is matter में, हमें, is matter में हमें कम ग्यान है, या फिर, alp gyan है, alp gyan है, जैसे इस matter में हमें कम ग्यान है, या alp gyan है, जैसे कि अभी राष्टपती जी ने कहा था कि मैं भी tax देता हूँ, तो काफी लोगों ने उनको ट्रोल करना शुरू कर दिया जबकि उनको पूरी knowledge नहीं थी, इन्होंने tax नहीं पढ़ा था, तो वहां पर राष्टपती जी भी tax देते हैं, ये mention किया हुए है कि राष्टपती को छूट नहीं होती है टेक्स देने ही में, तो वो उनको नहीं बता था, वहां पर उनको क्या थी smattering थी, अल्प ग्यान था, काफी सारे लोगों को होता है clear हुआ है, तो एक बार जल्दी से इन पांचो वर्ड को revise कर लेते हैं पहला जो वर्ड किया है, हमने spurs, spurs का मतलता बिखरा हुआ और हमने इसको याद किया इस पार, कैसे इस पार से उस पार तक सब कुछ भिकरा हुआ है second word है recalcitrant, recalcitrant को हमने याद, मतलब इसका मतलब होता है जिद्धी हटी और इसको हमने याद किया है recalcium से, recalcium लेने की वज़े से वह बहुत ज़्यादा जिद्धी हो गया है और इसको याद कैसे किया, DJ late अगर DJ late हो जाता है तो बराती निराश हो जाते है या निराश हो गए clear और इसका last word हमने जो किया है smattering, smattering का मतलब होता है अलप ग्यान और हमने इसको कैसे किया है इस matter से, mattering को क्या लिया इस matter से कैसे इस matter में हमें अल्प ग्यान है या कम ग्यान है clear, तो ये तो थे आज आज आपके 5 word उमीद करता हूँ कि आप लोगों को ये video और ये word अच्चे से समझ में आ गए होंगे आ गए होंगे तो क्या करेंगे, like करेंगे और subscribe करेंगे, channel को like भाई या video को करना है, कई सोचों कि channel को like करना है, channel को पसंद आ गया है तो इसको subscribe करना है और share करना है, share तो दोनों के साथ ही करेंगे, आप channel के साथ भी और video के साथ भी इनको share करें और इस video से related आपको PDF चाहिए तो नीचे description box में आपको Facebook का और Telegram का link मिल जाएगा, वहाँ पर आपके exam के point of view से बहुत सारे material वहाँ आपको provide किये जा रहे हैं तो बस आज के लिए इतना है था इस video में